हेलो गाइस, Rsgio 24 में जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि टू लेवल अचीवर, जो टू लेवल अचीव कर चुके हैं उनको इनके साथ व्हाट्सएप में Rsgio 24 के जो फाउंडर है Md Rajeev Sharma सर, वो लाइव आते हैं टू लेवल अचीवर के साथ। तो हम लोग टू लेवल अचीवर के साथ जो कोई भी प्रॉब्लम होती है तो हम उसे डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं आप अपने Rajeev Sharma सर के साथ। तो हम लोगों का अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो हम डायरेक्टली Rajeev Sharma के साथ हम बातचीत करते हैं उसी प्रॉब्लम के लिए। तो टू लेवल अचीवर में every Friday Rajeev Sharma sir live आते हैं, तो उनमें से बात होती है, बातचीत होती है, तो उनमें से कुछ गुड न्यूज़ होती है, कुछ बैड न्यूज़ होती है। तो मेरे चैनल पे मैं एवरी फ्राइडे जो हम लोगों के साथ बातचीत होगी वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा इसी यूट्यूब चैनल पे। तो आप एवरी फ्राइडे न्यूज़ पा, पा लेंगे, अपडेट पा लेंगे, मेरे चैनल पे वीडियो आ जाएगा हमारे साथ क्या बातचीत होती है। तो हमारे साथ उस दिन क्या बात हुई थी तो हम वो सुन लेते हैं। चलिए सुन लेते हैं। सुनने से पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। तो चलिए सुन लेते हैं हम उस ऑडियो को।
Dear all leaders, good morning. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे से होंगे। मैं आपका अपना Rajeev Sharma और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी लोग 100% पॉजिटिव होंगे। और Rsgio 24 के अंदर आप सब लोग वर्क कर रहे हैं, बहुत अच्छे से वर्क कर रहे हैं। मैं आप सभी लोगों को अप्रिशिएट करता हूँ। जितने भी हमारे थर्ड लेवल अचीवर हैं, सेकंड लेवल अचीवर हैं, फर्स्ट लेवल अचीवर हैं और जितने भी हमारे नए यूज़र हैं, उन सभी लोगों को मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छा वर्क कर रहे हैं। अ, लेकिन आज मैं आप सब लोगों को थोड़ा सा एक हिंट देना चाहूँगा कि अभी हम लोग बहुत सारे एनालिसिस कर रहे हैं कि किस तरीके से आप लोगों की टीम ग्रो हो रही है, कहाँ पे क्या दिक्कत आ रही है, क्या नहीं आ रही है। आप लोगों के लेवल अगर थोड़े से अगर किसी के लेट हो रहे हैं तो क्यों हो रहे हैं। तो इस चीज़ों को लेकर के हमने एक आज हमने कुछ एनालिसिस किए हैं पिछले कुछ दिनों से, और उस एनालिसिस के अंदर एक चीज़ निकल के आ रही है कि आप सभी लीडरों की जो फोकस है वो सिर्फ एक ही चीज़ पे है कि जितनी टीम आपकी बन चुकी है वो सिर्फ टास्क करने लग जाए। बिल्कुल कोई गलत नहीं है। मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपके पास दस हज़ार लोगों की टीम है ऑलरेडी, तो आपको ये दिखता है कि दस हज़ार में से हो सकता है पाँच हज़ार लोग टास्क कर रहे हों या छः हज़ार लोग कर रहे हों, सात हज़ार लोग कर रहे हों, तीन हज़ार लोग, चार हज़ार लोग टास्क नहीं कर रहे हैं लेकिन जुड़े हुए हैं। उसमें से कुछ लोग एक्टिव भी हैं और कुछ लोग अभी इनएक्टिव भी हैं। लेकिन आप लोगों का जो मेन फोकस रहता है वो सिर्फ इस चीज़ पे रहता है कि वो लोग अपने टास्क करने लग जाए। आ, सर बिल्कुल रहना चाहिए, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन मैं सर आज आपको थोड़ा सा एक हिंट देना चाहता हूं और आप लोगों को एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूं। एक रेशो आती है जिसको बोलते हैं 80-20% का रेशो।
तो 80-20% का जो रेशो है, तो वो 80% का जो एक फार्मूला है, उस फार्मूले को हम सब लोगों को फोकस करना होगा। तो 80-20 का रेशो क्या कहता है? अगर आप इसके ऊपर पूरा स्टडी करने जाएंगे तो आपको बहुत सारी किताबें मिल जाएंगी, बुक्स मिल जाएंगी, जहाँ पे आप ये इस चीज़ को पढ़ सकते हैं, सीख सकते हैं कि 80-20 क्या है। एक बहुत ही ज़बरदस्त फार्मूला है। इस फार्मूले को बोलते हैं कि 80-20% का मतलब ये है कि आपको 80% फोकस कहाँ करना है और 20% फोकस कहाँ करना है। और अगर मैं आपको इसका पूरा एक निचोड़ अगर बताऊं तो सर निचोड़ मैं आपको ये बता देता हूं कि अगर आपको पुरानी टीम पे फोकस करना है तो कितना करना है और आप अभी कितना कर रहे हैं वो मैं आपको बता देता हूं। देखिए, कुछ फार्मूलेज होते हैं, कुछ फार्मूले बनाए गए हैं बड़े-बड़े दिग्गजों ने, बड़े-बड़े मोटिवेटरों ने, बड़े-बड़े नेटवर्करों ने, बड़े-बड़े लीडरों ने ये फार्मूले बनाए हैं, मैंने नहीं बनाया। लेकिन मैं उस फार्मूले को फॉलो करता हूं तो मुझे सफलता मिलती है। तो सेम अगर मुझे सफलता मिलती है उस फार्मूले पे, तो सर 100% आप सभी लोगों को भी सफलता मिलेगी उसी फार्मूले पे। तो सर फार्मूला ये कहता है कि आपके साथ जितने लोग जुड़ चुके हैं, जो आपकी टीम बन चुकी है, खास करके अगर मैं बात करूं ऑनलाइन सिस्टम की, क्यों ऑनलाइन सिस्टम में क्या है कि आपने एक रेफरल लिंक डाल दिया और उस रेफरल लिंक से बहुत सारे लोग जुड़ गए कहीं से भी, लेकिन उसमें से कोई एक्टिव हो रहा है, कोई नहीं हो रहा है, कोई ऐड देख रहा है, कोई ऐड नहीं देख रहा है, कोई टास्क कर रहा है, कोई टास्क नहीं कर रहा है, ठीक है। लेकिन आपको क्या फोकस करना है? आपको सर 80% जो फोकस करना है वो अपनी पुरानी टीम पे नहीं करना है। क्या बोला मैंने सर? नहीं करना है। आपको अपनी पुरानी टीम पे थोड़ा सा हो सकता है आपको अटपटा लगे, लेकिन मैं सच्चाई बता रहा हूं सर, फार्मूले का नियम बता रहा हूं। और जिस जिस व्यक्ति ने इस फार्मूले को अपनाया है सर, वो वो व्यक्ति सफल हुआ है। आपको अपनी पुरानी टीम पे जो ऑलरेडी आपके साथ 10,000 लोग जुड़े हुए हैं, जिसमें से 3,000 लोग ऐड नहीं देख रहे हैं, मैक्सिमम लोग क्या करते हैं कि मान लीजिए आपके नीचे 3,000 लोग हैं या 4,000 लोग हैं जो ऐड नहीं देख रहे हैं, आप अपना 80% समय सिर्फ उन 3,000 लोगों को मोटिवेट करने में, एक्टिव करने में लगाते हैं। ये गलत है। आपको उनके ऊपर फोकस करना है ओनली एंड ओनली 20%। अपना पूरा समय का जो हिस्सा है, सिर्फ 20% हिस्सा आपको लगाना है अपने पुराने ऐसे लोगों को एक्टिव करने में जो लोग ऑलरेडी ज्वाइन हैं लेकिन ऐड व्यू नहीं कर रहे हैं, टास्क नहीं कर रहे हैं या अपनी आईडी को एक्टिव नहीं कर रहे हैं। ऐसे लोगों पे आपको सिर्फ 20% का समय देना है।
आपका जो 80% समय है वो कहाँ होना चाहिए? 80% समय आपका दो जगह डिवाइड होना चाहिए। कहाँ पे? नंबर एक, जो लोग आपके एक्टिव लीडर्स हैं, जो लोग एक्टिवली काम कर रहे हैं, अपने टास्क कर रहे हैं, आगे टीम बना रहे हैं, ऐसे लोगों पे 80% लगाइए। नंबर दो, मैंने बोला डिवाइड करके 40-40% आप लगा सकते हैं। 40% आपने समय लगाया अपना ऐसे लोगों पे जो लोग ऑलरेडी आपकी टीम में एक्टिव हैं, अपने टास्क कर रहे हैं, टीम बना रहे हैं, मोटिवेट कर रहे हैं अपनी टीम को, ऐसे लोगों पे 40% समय दीजिए। उसके अलावा बाकी का जो 40% जो समय आपका बचता है वो लगाइए सर न्यू ज्वाइनिंग्स पे। न्यू ज्वाइनिंग्स पे तो मैं बोलूंगा सर 60% का समय लगाइए, और अगर कभी-कभी हो तो सर 80 का 80% समय लगा दीजिए न्यू ज्वाइनिंग्स पे। जब तक आपका न्यू ज्वाइनिंग पे फोकस नहीं होगा तब तक आपको बड़ी सफलता नहीं मिलने वाली है सर। ये फैक्ट है। ये बड़ी-बड़ी कंपनियां, चाहे वो, चाहे कोई इंश्योरेंस कंपनी हो, एलआईसी हो, मैं हमेशा एग्जांपल देता हूं एलआईसी का। एलआईसी कंपनी भारत की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी है, लेकिन उसके बावजूद लाखों एजेंट हैं उस कंपनी के पास। सब चीज़ें होने के बावजूद भी आज भी एलआईसी कंपनी के अंदर रोज रोज नए नई जगह एजेंटों की भर्तियां होती रहती हैं, नए नए लोग आते रहते हैं, एजेंट्स बनते रहते हैं। क्यों? कंपनी का 80% जो फोकस है वो न्यू एजेंट्स बनाने पे है। रीज़न, रीज़न यही कि जब न्यू यूज़र आएगा तो वो मोटिवेट होगा, उसको पैसे कमाने की लालसा होगी। पुराने जो यूज़र्स होते हैं उसमें से क्या होता है, कुछ यूज़र्स आते हैं, वो आने के बाद थोड़ा सा काम करते हैं, थोड़ा सा काम करने के बाद थोड़ी सी कहीं पे प्रॉब्लम आई, भाग जाते हैं। एक पीछे एक ऑडियो सॉरी एक वीडियो बहुत वायरल हो रही थी हमारे देश के प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी जी की, जिसके अंदर उन्होंने एक चीज़ बोली थी कि जब भी कोई व्यक्ति आ, किसी काम में आता है तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो छोटी सी एक प्रॉब्लम आई और तुरंत भाग गए, प्रॉब्लम आने से पहले ही भाग गए। और दूसरे टाइप के लोग होते हैं कि प्रॉब्लम आई, उसको झेल नहीं पाए और फिर भाग गए। और तीसरे टाइप के लोग होते हैं कि प्रॉब्लम आने के बावजूद भी टिके रहते हैं और झेलते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो आगे कौन बढ़ा सर? आगे वही बढ़ा जिसने प्रॉब्लम को झेला। लेकिन बहुत सारे दुनिया में लोग ऐसे हैं जो प्रॉब्लम को नहीं झेलते हैं या प्रॉब्लम का नाम सुनते ही भाग जाते हैं। तो सर ऐसे लोग जिंदगी में कभी ना तो कामयाब हुए हैं ना कभी कामयाब होंगे, ये फैक्ट है। अब आपको देखना है कि आपकी टीम में कैसे लोग हैं। तो मैं सर आपको सिर्फ इतना कहना चाहूंगा इस ऑडियो के माध्यम से, आप सभी लीडर्स अपना जो समय आप लगाते हैं, 24 घंटे आपके पास हैं, 24 घंटे में से आप जितने घंटे भी समय देते हैं Rsgio 24 में, आप 2 घंटे देते हैं, 4 घंटे देते हैं, 6 घंटे देते हैं, 8 घंटे देते हैं, जितना आपके पास समय होगा, अलग-अलग लीडर्स अलग-अलग समय देते हैं, लेकिन जितना भी समय देते हैं उस समय को भी आपको डिवाइड करना होगा कि मुझे कितना समय किस लीडर पे देना है, कितना समय मुझे किस काम के लिए देना है। 80% समय जो है वो आपको दो चीजों पे देना है, वो देना है या तो नए यूजर बनाने पे, सबसे ज्यादा फोकस होना चाहिए आपका न्यू यूजर पे, न्यू ज्वाइनिंग्स। जितनी ज्यादा आप न्यू ज्वाइनिंग्स करवा पाएंगे उतना ज्यादा बेनिफिट आपको आने वाले समय में होगा। दूसरा, जितने लोग आपकी टीम में एक्टिव हैं या टास्क करने वाले लोग हैं या अच्छे लीडर्स हैं, जो आप मतलब एक जिस पे आपको भरोसा हो गया कि अब ये लीडर कहीं नहीं जाएगा, उस व्यक्ति पे फोकस करिए सर, उसकी टीम को बिल्ड करिए, उसके बिजनेस को बड़ा करिए। आपने उसके बिजनेस को बड़ा कर दिया, समझो आपका बिजनेस बड़ा हो गया। लेकिन आप लोग फोकस कहाँ करते हैं? आप लोग फोकस करते हैं अरे मेरे पास 10,000 लोग हैं, 6,000 लोग तो रोज ऐड देखते हैं, इन पे क्या फोकस करना है। 4,000 लोग हैं ये ऐड नहीं देख रहे हैं, अगर ये 4,000 लोग भी ऐड देखने लग जाएं तो मुझे 200 रुपए की इनकम और आने लग जाएगी एक दिन की। तो आप लोगों का 80% फोकस हो जाता है सर उन लोगों पे। करिए सर उन पे फोकस, लेकिन 80% नहीं, ओनली 20%। 80% फोकस जो आपके एक्टिव लीडर्स हैं उन पे मिलाइए, और या फिर न्यू ज्वाइनिंग्स, नए लोगों को जोड़ने की कोशिश करिए। और न्यू ज्वाइनिंग पे खास करके मैं बोल रहा हूं, न्यू ज्वाइनिंग पे जितना ज्यादा बड़ा फोकस करेंगे, जितना बड़ा फोकस करेंगे, उतनी बड़ी आपकी टीम बनेगी और उतनी बड़ी आपकी अर्निंग बनेगी। ये मत सोचिए कि कौन ऐड देख रहा है कौन ऐड नहीं देख रहा है। जिसको कमाना होगा सर वो टास्क करेगा, जिसको नहीं कमाना होगा, जिसकी किस्मत में नहीं होगा, जिसको नहीं वर्किंग करनी होगी सर वो नहीं करेगा। आपके बोलने से भी नहीं करेगा, मेरे बोलने से भी नहीं करेगा, हम लोग चिल्ला चिल्ला के छाती फाड़ के भी दिखा देंगे ना सर, तब भी वो टास्क नहीं करेगा। तो आप कैसे करवा लोगे? तो ऐसे व्यक्तियों को छोड़ दीजिए। वो जुड़ गया ठीक है, पता नहीं कहाँ से उसके मन में आ गया होगा, साइन अप उसने कर लिया है, लेकिन वो टास्क नहीं करेगा। टास्क कर लेगा तो वर्किंग नहीं करेगा, वर्किंग कर लेगा तो मोटिवेट नहीं रहेगा, पॉजिटिव नहीं रहेगा, नेगेटिविटी वाली बातें करेगा। तो सर ऐसे व्यक्तियों का क्या फायदा? तो फोकस कहाँ करना है? 80%। तो वो आप लोग अपना एक प्लानिंग बनाइए। 80% फोकस हमें कहाँ करना है? न्यू ज्वाइनिंग्स पे करना है, या फिर जो आपके डाउनलाइन में जो एक्टिव लीडर्स हैं, जो अच्छे से काम कर रहे हैं, उनकी टीम को कैसे बिल्ड किया जाए, उनका कैसे अचीवमेंट करवाया जाए, उनको कैसे मोटिवेट किया जाए और ज़्यादा, उस पर फोकस करिए, या फिर सिर्फ और सिर्फ न्यू ज्वाइनिंग्स पे। जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग न्यू ज्वाइनिंग लगाएंगे उतनी ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी आपकी अर्निंग होगी, ये मैं आपको लिख के दे सकता हूँ। सो हंड्रेड परसेंट में से 80% फोकस सिर्फ इन दो जगह पे लगाइए और सिर्फ जो पुराने लोग हैं जो ऑलरेडी जुड़े हुए हैं, टास्क नहीं कर रहे हैं या अपनी आईडी को एक्टिव नहीं कर रहे हैं, ऐसे लोगों पे सिर्फ और सिर्फ 20% का ही समय लगाइए सर। इससे ज़्यादा समय मत व्यर्थ करिए वहाँ पे। आपका समय बहुत कीमती है, अपने समय की कीमत को समझें और पूरे मोटिवेट रहें पॉजिटिविटी के साथ। So thank you, all the best, be positive always.